जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जब से अफगानिस्तान के ऊपर तालिबान ने अपना कब्जा किया है तब से भारत की चिंताएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। अगर हम जो हम इन्होंने एड के नाम पे जो इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है उसको हम थोड़ी देर के लिए छोड़ भी दें तो तालिबान और Pakistan अगर एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं तो जाहिर सी बात है ये इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट के लिए काफ़ी घातक साबित हो सकता है। और इसी की चिंता भारत के सभी अभी जो बड़े लीडर्स हैं उनको भी सता रही है कि तालिबान के कब्जा होने के बाद से Pakistan किस तरीके से अब रिएक्ट करेगा। क्योंकि एक बात तो अब जाहिर हो चुकी है कि तालिबान को चाइना और Pakistan दोनों का ही भरपूर सपोर्ट मिला हुआ है और इस बात के ऊपर पुष्टि तब हो गई जब तालिबान के प्रवक्ता की तरफ से इस बात में बयान आया कि Pakistan तो हमारा दूसरा घर है। ये उन कयासों को बंद करने के लिए था कि जिसमें कहा जाता था कि तालिबान के ऊपर जब भी हमला होता है तो वो भागकर Pakistan चले जाते हैं। तो अब इस बात से इस बात की तो पुष्टि हो ही गई है कि भाई तालिबान अपने आप को रीग्रुप करने के लिए या अपने आप को दोबारा से उठाने के लिए हमेशा से तोरा बोरा की पहाड़ियों का ही इस्तेमाल करता रहा है और वो बार बार Pakistan जाकर खुद को रीग्रुप कर कर सामने आता है। लेकिन अब इस बार पाकि तालिबान की तरफ से Pakistan को लेकर और भारत को लेकर जो बयान सामने आया है वो भारत के लिए काफ़ी चौंकाने वाला है। तालिबान ने Pakistan को अपना दूसरा घर बताया है और कहा है कि हमारी सीमाएं लगती हैं, मज़हब एक है, इसलिए हम भविष्य में Pakistan के साथ अच्छे संबंधों की उम्मीद कर रहे हैं। तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने यह बात कही। इससे पता चलता है कि Pakistan दहशतगर्द संगठन तालिबान के कितना करीब है और वो किस तरह से उसके लड़ाकों को ठिकाना देते रहा है। जबीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि अफगानिस्तान की सीमा Pakistan से लगती है। जब धर्म की बात आती है तो हम परंपरागत रूप से करीबी हैं। दोनों ही देशों के लोग आपस में मिले जुले हैं, इसलिए हम Pakistan से अच्छे संबंधों की उम्मीद रखते हैं। इसके अलावा तालिबान के प्रवक्ता ने भारत के साथ अच्छे संबंध रखने की भी उम्मीद जताई है। यही नहीं, भारत और Pakistan के रिश्तों को लेकर भी तालिबान ने अपनी राय जाहिर करी। तालिबान ने कहा कि भारत और Pakistan को आपस में बैठकर अपने बीच के मुद्दों को हल करना चाहिए। मुजाहिद ने कहा कि तालिबान भारत समेत दुनिया के तमाम देशों से अच्छे संबंध चाहता है। Pakistan के चैनल ए आर वाई न्यूज़ से बात करते हुए मुजाहिद ने कहा कि अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जा जमाने के में पाक का कोई रोल नहीं है। तालिबान ने कहा कि Pakistan ने कभी भी अफगानिस्तान के मामलों में दखल नहीं दिया है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अफगानिस्तान में सरकार के गठन को लेकर तालिबान ने कहा कि हम देश में एक मजबूत शासन चाहते हैं जो इस्लाम पर आधारित हो और सभी अफगानी उसका हिस्सा हों। इस बीच अल जजीरा की रिपोर्ट में दावा किया गया कि तालिबान ने अमेरिकी ग्वांतनामो में जेल में बंद मुल्ला अब्दुल कयूम जाकिर को कार्यवाहक रक्षा मंत्री बनाने की तैयारी की है। तालिबान ने अब तक सरकार गठन को लेकर कुछ भी स्पष्ट तौर पर नहीं कहा है, लेकिन मुजाहिद ने कहा कि इकतीस अगस्त को अमेरिकी सैनिकों की वापसी से पहले इसका फैसला हो ही जाएगा। इसके साथ ही तालिबान के प्रवक्ता ने कहा कि अमेरिका को अपने सैनिकों को वापस बुलाने की तारीख टालनी नहीं चाहिए। तालिबान के प्रवक्ता ने कहा कि हमने पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा जमा लिया है, अब हम अपने देश की ज़मीन का इस्तेमाल किसी और देश के खिलाफ होने ही नहीं देंगे। वहीं जबीउल्लाह मुजाहिद ने भारत और Pakistan के बीच Kashmir विवाद पर भी बात करी। उन्होंने कहा कि भारत को घाटी के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए और इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है।
वहीं तालिबान ने काबुल हवाई अड्डे के बाहर हुए हमले की निंदा की और कहा कि ये उस इलाके में हुआ जो अमेरिकी सेनाओं के नियंत्रण में आता है। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि उनका संगठन हमले की कड़ी निंदा करता है और सुरक्षा पर पूरा ध्यान दे रहा है। माना जा रहा है कि ये हमला अफगानिस्तान से समृद्ध इस्लामिक स्टेट समूह के गुट ने किया है, जो तालिबान से अलग है और उसमें भी अधिक चरमपंथी मौजूद हैं। जाहिर सी बात है, इस बीच चीन के एक अधिकारी ने कहा है कि अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद बीजिंग ने उसके साथ पहला कूटनीतिक संपर्क स्थापित किया है और दोनों पक्षों के बीच अब सुगम एवं प्रभावी संवाद है। चीनी विदेश मंत्री के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने कहा कि हम हमेशा अफगानिस्तान की संप्रभुता, स्वतंत्रता, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करते हैं और अफगानिस्तान के आंतरिक मामलों में दखल नहीं देने का सिद्धांत का हम पालन भी करते हैं और सभी अफगान लोगों के प्रति मैत्रीपूर्ण नीति रखते हैं। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के साथ मित्रता और सहयोग के अच्छे पड़ोसी के रिश्ते को विकसित करना तथा देश में शांति पुनर्निर्माण में रचनात्मक भूमिका निभाने के लिए चीन की जो सरकार है वो पूर्ण रूप से तैयार है और हर तरीके से वो अफगानिस्तान का सपोर्ट भी करेगी। ये सब बातें जो हो रही हैं ये सब बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं और अगर हम तालिबान के दृष्टिकोण से देखें तो आने वाले समय के हिसाब से ऐसा प्रतीत हो रहा है, मतलब अगर हम ऑन पेपर की बात करें तो ऐसा प्रतीत होता है कि भाई तालिबान बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल करना चाहता है। लेकिन बात फिर से वही आ जाती है कि जब उसके खुद के घर में हो रहे हालातों को वो संभाल नहीं पा रहा है सही तरीके से, तो बाहर की होने वाली चीज़ों को वो क्या ही हैंडल कर पाएगा। क्योंकि महिलाओं और बच्चों को लेकर जिस प्रकार की बातें उन्होंने कही थी कि उनको पूर्ण आज़ादी मिलेगी और उसके कुछ ही दिनों बाद वो कहते हैं कि हमारे लड़ाकों को महिलाओं की इज्जत करना नहीं आता, तो अच्छा होगा कि आप लोग घर में बंद रहें, तो ये अपने आप में ही एक विरोधाभासी बात है जो कि खुद को जस्टिफाई नहीं कर पा रही है। ऐसे में तालिबान अब किसके हाथों में खेलता है, Pakistan के या चीन के, तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन एक बात तय है कि तालिबान के आने के बाद से भारत को अब अपनी स्ट्रेटेजी मिडिल ईस्ट को लेकर भी बदलनी होगी, प्लस अफगानिस्तान, ईरान और Pakistan के पूरे बेल्ट को लेकर भी अपनी स्ट्रेटेजी बदलनी होगी, क्योंकि अफगानिस्तान अब एक बहुत मेजर रोल प्ले करने वाला है और हम लोग इस बात को जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लें ये उतना ही अच्छा होगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।